नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 6, 7 और 8 दिसंबर तुला राशि के महाराशि फल के बारे में। दोस्तों, हम आप सभी के लिए एक बहुत ही अच्छे खबर लेकर आए हैं। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बता दें कि अब आपको रक्षा कर रहा है स्वयं देवों के देव महादेव। जी हाँ दोस्तों, और आपसे जो जलता है वह हो जाए बहुत ही सावधान, क्योंकि दोस्तों आप सभी को बता दें कि आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में बहुत ही बड़ी घटना होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, जिन्हें अगर आप सुन लेंगे तो दोस्तों आपके भी होश उड़ जाएंगे। आप सभी को बता दें कि दोस्तों यह समय आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर आप सभी के जीवन काल में जो भी आपके दुश्मन हैं, जो भी आपको पिछले समय बहुत ही ज़्यादा परेशान किए हैं, जिन्होंने दोस्तों आपको जीने की मोहलत तक भी नहीं दी, जिनसे आप अपने जीवन की भीख मांग रहे थे, जिनके कारण दोस्तों आपने बहुत सारे जीवन काल में किल्लतें भरी जिंदगी जिए हैं, अपने खुशियों को त्याग दिया, जिनके लिए आपने जीवन काल में जिन पर सबसे ज़्यादा विश्वास किया है दोस्तों उन लोगों ने आपको बहुत ही ज़्यादा धोखा दिए हैं। लेकिन दोस्तों अब ये घटना नहीं होंगे। आप सभी को बता दें कि जो लोग आपको धोखा देते आ रहे थे, जो लोग आपको परेशान करते आ रहे थे, जो लोग आपके जीवन काल में आपको खुश नहीं देखना चाहते थे, दोस्तों अब उन लोगों को सजा मिलने वाली है। जी हाँ दोस्तों, और यह सजा स्वयं भगवान महाकाल उन सभी लोगों को देने वाले हैं। और दोस्तों इनकी सबसे बड़ी सजा होगी आपकी तरक्की, आपकी कामयाबी और आपके मिलने वाले खुशखबरी। जी हाँ दोस्तों, अब भगवान महाकाल आपको आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर बड़े-बड़े खुशखबरियां देंगे, बड़े-बड़े सफलताएं देंगे और बड़े-बड़े कामयाबी जब आपके हाथों पर देंगे तो दोस्तों ये लोग रोएंगे, आपके खुशखबरी को देखकर ये लोग बहुत ही ज़्यादा जलेंगे। जी हाँ दोस्तों, परंतु दोस्तों हम आप सभी को बता दें कि आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर आपको भी शांत नहीं बैठना है। जी हाँ दोस्तों, दो से तीन दिनों के अंदर भगवान महाकाल का आशीर्वाद आप सभी के जीवन काल पर चलने वाले हैं। बहुत सारी खुशखबरियां मिलेंगे, इससे बहुत सारे बड़े-बड़े बदलाव होंगे। और दोस्तों यह समय आपको बहुत ही ज़्यादा सतर्क और सावधान भी रहना होगा, क्योंकि दोस्तों दुश्मन है तो वह कोई ना कोई षड्यंत्र जरूर रचेंगे। वे दोस्तों आपकी कामयाबी देख नहीं पाएंगे। ऐसे में दोस्तों दो से तीन दिनों के अंदर आपको कौन सी विशेष सावधानियां रखने होंगे, कौन सी बड़ी खुशखबरियां मिलने वाले हैं, साथ ही दोस्तों यह समय आपको कौन से वक्त उपाय करने हैं जिन्हें एकमात्र कर लेने से दोस्तों आप सभी के जीवन काल में इतना बड़ा परिवर्तन होगा कि दोस्तों उन जलने वाले लोगों से भी आपको छुटकारा मिलेगा। साथ ही महाकाल इस उपाय से बहुत ही ज़्यादा प्रसन्न होंगे। तो दोस्तों इन उपायों को जरूर ही कीजिएगा। जी हाँ दोस्तों, और सभी बातें इस वीडियो में गहरी तरीके से ग्रह गोचर पर आधारित है, इन्हें अंत तक देखिएगा। उससे पहले दोस्तों जो भगवान महाकाल के सच्चे भक्त इस वीडियो को देख रहे हैं, दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य करें और कमेंट बॉक्स में तीन बार जय महाकाल, जय महाकाल, जय महाकाल जरूर लिख दें। भगवान महाकाल का नाम एक मंत्र से कम नहीं है।
महाकाल आपके सभी संकटों से मुक्ति दिलाएंगे, खुशियां आप सभी को मिलेंगे। जी हाँ दोस्तों, तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं, शुरुआत करते हैं भगवान श्री कृष्ण जी के अच्छे विचार से, एक अच्छे ज्ञान से, जो कि दोस्तों आपको इन दिनों में एक इच्छा शक्ति जागृत होगी कि एक बार ठाकुर जी और राधा रानी रास के बाद निधिवन से वापस आ रहे थे। आते आते अचानक ठाकुर जी की नजर राधा रानी के चरणों पर पड़ी। राधा रानी के चरणों में ब्रज रज लगी हुई थी। यमुना किनारे पहुंचकर ठाकुर जी ने राधा रानी से कहा कि किशोरी जी, आपके चरणों में ब्रज रज लगी है, आप यमुना जल में अपने चरणों धो लीजिए। राधा रानी ने साफ मना कर दिया। बार बार ठाकुर जी चरण धोने को कहते रहा, राधा रानी मना कर देती। जब ठाकुर जी ने इसका कारण पूछा तो राधा रानी ने बहुत सुंदर जवाब दिया कि जो एक बार मेरे चरणों में लग जाए मैं उसे कभी दूर नहीं करती। जी हाँ दोस्तों, अगर आप हमारे इन बातों से सहमत हैं, श्री कृष्ण जी के अच्छे ज्ञान से सहमत हैं, तो दोस्तों वीडियो को एक प्यारा सा लाइक अवश्य कर दें और इनके लिए लिख दें जय श्री कृष्ण, राधे राधे। तो आइए दोस्तों इसी के साथ बात करते हैं कि आने वाले दो से तीन दिनों के अंदर भगवान महाकाल आप सभी के जीवन काल में आपको कौन-कौन से बड़े खुशखबरियां देने वाले हैं, कौन-कौन से बड़ी सफलताएं आपको यह समय देने वाले हैं, साथ ही कौन सी विशेष बातों को इन दो से तीन दिनों के अंदर आपको ध्यान रखना होगा ताकि दोस्तों कोई भी समस्या आने से पहले खत्म हो जाए और दोस्तों भगवान महाकाल प्रसन्न हो जाए और दुश्मनों से भी आपको मुक्ति मिल जाए। और दोस्तों कौन से उपाय आपको करना चाहिए इनके बारे में भी बात करेंगे। तो दोस्तों बात करते हैं पूरे विस्तार से। दोस्तों आज ग्रह गोचर आपके लिए बहुत ही अनुकूल है। अब अपने विवेक और समझदारी द्वारा महत्वपूर्ण उपलब्धि हासिल करेंगे। कोई प्रॉपर्टी संबंधी काम भी बन सकता है। कहीं भी निवेश करने के लिए समय बहुत ही अनुकूल है। निकट भविष्य में फायदा होगा। धार्मिक गतिविधियों में भी आस्था बढ़ेगी। साथ ही साथ अपनी योजनाओं को क्रियान्वित करने का उचित समय है। अपनी योग्यता को पहचानें। आज आपके साथ कुछ ऐसी सुखद घटना होगी जिसे आप खुद भी आश्चर्यचकित रह जाएंगे। घर में मेहमानों की आवाजाही रहेगी तो आपसे मेल मिलाप सबको खुशी प्रदान करेगा। ग्रह गोचर आपके लिए कोई शुभ अवसर प्रदान करने वाला है जो कि भविष्य में बहुत ही लाभदायक साबित होंगे। प्रतिष्ठित लोगों से मुलाकात लाभदायक और सम्मानजनक रहेगी तथा आपका व्यक्तित्व में भी निखार आएगा। घर के रखरखाव संबंधी वस्तुओं की शॉपिंग भी होगी। दोस्तों आपका ग्रह गोचर बहुत ही अनुकूल बना हुआ है। सिर्फ उचित समय पर उचित निर्णय लेने की जरूरत है। यह समय आप जितना परिश्रम करेंगे उसी के अनुरूप आपको उचित परिणाम भी हासिल होंगे। विद्यार्थियों को भी पढ़ाई से संबंधित कोई समस्या दूर होगी। तो इन तीन दिनों के समय अवधि में लाभदायक और खुशी भरी परिस्थितियां बन रही है। युवाओं को भविष्य संबंधी फैसले लेने के लिए उनके अंदर हिम्मत आएगी। प्रॉपर्टी संबंधी कोई रुका हुआ काम बन जाने से सुकून और राहत मिलेगी। परिवार के साथ धार्मिक यात्रा संबंधी प्रोग्राम भी बन सकता है। इनके साथ साथ दोस्तों आपको इन दिनों में कुछ सावधानियां भी देखकर चलनी होगी।
कोई भी नकारात्मक परिस्थितियां बनने पर घर के अनुभवी सदस्यों की सलाह मशवरा अवश्य करें। किसी रिश्तेदार को लेकर आपके अंदर शक या वहम जैसी स्थिति उत्पन्न हो सकती है और इसी की वजह से संबंधों में भी खटास आएगी। समझदारी और शांति से काम लें। ध्यान रखें कि कोई बीती हुई नकारात्मक बात आपका आज भी खराब कर सकता है, इसलिए वर्तमान गतिविधियों पर ही ध्यान दें तथा खुद को व्यस्त रखें। विद्यार्थियों को अपनी पढ़ाई पर और अधिक ध्यान देने की जरूरत है, लापरवाही न करें। व्यावसायिक गतिविधियां अपनी देख रेख में ही करवाएं। कर्मचारियों का भी उचित सहयोग रहेगा तथा कार्य क्षमता में भी वृद्धि आएगी। नौकरी में पदोन्नति के अवसर बन रहे हैं। कुछ अधिकारियों के साथ संबंधों में मधुरता बनाकर रखें। अपने व्यक्तिगत गतिविधियां किसी के समक्ष भी जाहिर न करें, आपके लिए कोई परेशानी खड़ी कर सकती है। परिवार के किसी सदस्य के नकारात्मक व्यवहार से तनाव रहेगा, परंतु डांट फटकार की बजाय दोस्ताना व्यवहार रखकर समझाने का प्रयास करें। कार्य क्षेत्र पर अपनी उपस्थिति अनिवार्य रखें तथा अपने योजनाओं को सार्वजनिक ना करें। आपका अपना ही कोई कर्मचारी आपकी योजनाओं को लीक भी कर सकता है। यह समय अपने काम के प्रति और अधिक मनन चिंतन करने की जरूरत है। दोस्तों, इन तीन दिनों का समय आपके लिए बहुत ही सकारात्मक रहेगा तथा आप खुद को ऊर्जावान महसूस करेंगे। घर में कोई मांगलिक कार्य संबंधी योजना बनेगी तथा परिवार और सामाजिक गतिविधियों में आपका विशेष योगदान रहेगा। आय और व्यय में संतुलित बना रहेगा। अपने व्यावसायिक प्रतिनिधियों की गतिविधियों के प्रति बिल्कुल ही लापरवाही न करें। आपकी समझ और सूझबूझ से कार्यस्थल पर लिए गए ठोस निर्णय बेहतरीन साबित होंगे और कामयाबी भी मिलेगी। अपने काम करने का तरीका किसी को शेयर न करें। वहीं दोस्तों, आपके लव लाइफ के बारे में बात करें तो घर परिवार में सुकून भरा वातावरण रहेगा। पति पत्नी के बीच रोमांटिक संबंध बने रहेंगे। जीवन साथी तथा परिवारजनों का आपके पूर्ण सहयोग रहेगा। प्रेमी प्रेमिका को मुलाकात का अवसर सुलभ हो सकता है। वहीं आपके स्वास्थ्य के बारे में देखा जाए तो स्वास्थ्य ठीक रहेगा। बदलते मौसम की वजह से सुस्ती हावी हो सकती है। महिलाएं अपने स्वास्थ्य के प्रति विशेष रूप से सजग रहें। अपने खान पान और दिनचर्या के प्रति लापरवाही बिल्कुल न करें और सकारात्मक दृष्टिकोण बनाकर रखें। चलिए दोस्तों, बात करते हैं आपके उपाय के बारे में। दोस्तों, यह जो उपाय हम आप सभी को बताने वाले हैं या लगातार चार सोमवार को कर लेंगे तो दोस्तों आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी। सोमवार के दिन भगवान शिव के मंदिर में जाकर दूध मिश्रित जल भगवान भोलेनाथ के शिवलिंग पर अर्पण करें तथा अभिमंत्रित रुद्राक्ष की माला से ओम सोमेश्वराय नमः का 108 बार जाप करें, अर्थात एक माला करें। और दोस्तों, उस दिन पांच पत्ते वाले बेलपत्र शिवलिंग पर चढ़ाएं। इससे दोस्तों आपके घर में धन धान की कभी कमी नहीं होगी। वहीं दोस्तों, आप बात करते हैं आपका भाग्यशाली रंग और भाग्यशाली अंक क्या है। दोस्तों, आपका भाग्यशाली रंग नीला है और भाग्यशाली अंक छह है। दोस्तों, भगवान महाकाल का आशीर्वाद आप सभी को प्राप्त हो। सच्चे दिल से कमेंट बॉक्स में जय महाकाल जरूर लिखें और वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। धन्यवाद।